Hello and welcome to the Worldwide Post. दोस्तों, लगता है कि India Middle East Europe economic corridor का फ्यूचर ज़्यादा सुनहरा नहीं दिख रहा है, अच्छा नहीं दिख रहा है और ऐसा दिखता है कि हो सकता है कि इसको बहुत ही जल्द कैंसिल कर दिया जाएगा, क्योंकि Russian president Vladimir Putin China के विजिट पे आ चुके हैं। जी हाँ, सही सुन रहे हो आप। एक टाइम पे जब इंडिया ने जी ट्वेंटी को होस्ट किया था, इंडिया ने पुतिन को आने को कहा था, लेकिन पुतिन नहीं आए थे। वेरास जब China ने पुतिन को बुलाया था, पुतिन आ चुके हैं। एक तरफ दुनिया रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट देख रही है, दूसरी तरफ दुनिया इसराइल फिलिस्तीन कॉन्फ्लिक्ट देख रही है। दुनिया अनस्टेबल है, लेकिन इसमें क्या होता है कि अचानक China ने आग में और भी ज्यादा पेट्रोल डालने का काम किया है। पुतिन China में Xi Jinping से मिलने के लिए Beijing में आ चुके हैं। याद रहे, Xi Jinping पुतिन के ना बहुत ही डियर फ्रेंड है, बेस्ट फ्रेंड है, आयरन ब्रदर है। Putin Xi Jinping से मिलने के लिए China रशिया दोनों में डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप को और भी ज्यादा मजबूत करने के लिए Belt and Road Initiative summit में पार्टिसिपेट करने वाले हैं। BRI Summit जो इसराइल हमास के जंग के दौरान बहुत ही ज्यादा ट्रेंडिंग में आ रहा है, एक्सपर्ट्स बहुत ही ज्यादा चिंता है वेस्टर्न कंट्रीज में। इस हफ्ते China में 130 देशों के representative Chinese president Xi Jinping का dream project Belt and Road Initiative के फोरम में पार्टिसिपेशन के लिए आ चुके हैं। मेहमान लिस्ट के टॉप पर पुतिन का नाम है, क्योंकि यूक्रेन इन्वेजन ने पुतिन के रिजिम को कंप्लीटली आइसोलेट कर दिया है। यूक्रेन पर अटैक करने के बाद China ऐसा सुपर पावर देश बाहर निकल कर आया है जहां पुतिन ने विजिट किया है। पुतिन Beijing को पहुंचे हैं और 18 अक्टूबर 2023 को फोरम के साइडलाइंस पर Xi Jinping से बात करने वाले हैं। क्रेमलिन ने कहा, जब इजराइल और फिलिस्तीन फाइटर्स हमास के बीच जारी जंग चलेगी, समिट पर भारी असर होगा, समिट पर इसकी बातचीत की जाएगी। यानी कि ये कंफर्म है कि यहाँ इजराइल और फिलिस्तीन के बारे में जरूर बात किया जाएगा। बातचीत के दौरान पुतिन और Xi Jinping International Relations और रीजन इश्यूज पर बहुत ही ज्यादा फोकस करेंगे और इम्प्रूवमेंट लाएंगे कि ताल्लुकात जो भी कंट्रीज के साथ खराब है उसे और भी अच्छा किया जाए। तो इससे साफ-साफ हो सकता है कि गाइस, अगर यूएसए बढ़ चढ़कर इसराइल को सपोर्ट करता है ना, तो वो भी दिन दूर नहीं है कि चाइना रशिया फिलिस्तीन को सपोर्ट करेंगे। यहाँ एक तरह से प्रॉक्सी वॉर खेला जा सकता है और पुतिन यूक्रेन को सपोर्ट करने का बदला लेने के लिए इसराइल की आड़ में यूएसए को टारगेट कर सकते हैं। और देखिए, आज के टाइम ना वेस्टर्न कंट्रीज यूनाइटेड स्टेट्स के फेवर में आ चुकी है इसराइल के हेल्प को लेकर, लेकिन चाइना रशिया और उनके एलाय साफ साफ यूएसए को क्रिटिसाइज किया है। China ने यहाँ इसराइल को ये तक कह दिया कि इसराइल अपनी सेल्फ डिफेंस के नाम पर अपनी लिमिट को क्रॉस कर दिया है, बेसिकली अपनी लिमिट के बाहर काम कर रहा है और हमास के नाम पर गाजा के लोगों को टारगेट भी बना रहा है। कोई बड़ी बात नहीं है, मैं शौक नहीं होऊंगा कि कल को China या फिर रशिया ओपनली ईरान को बैक करेंगे और गाजा स्ट्रिप में हमास को वेपन भी प्रोवाइड कर दे सकते हैं इसराइल के खिलाफ। अगर आप पिछले साल देखोगे ना, अगर आप अच्छे से जियोपॉलिटिक्स को फॉलो करते हो ना, मुझे अच्छी तरह से याद है China ने जी जान लगा दिया था ईरान और सऊदी अरबिया के बीच समझौता कराने में, और क्योंकि यूएसए कभी नहीं चाहेगा कि ईरान और सऊदी अरबिया के बीच समझौता हो, लेकिन China ने इसे सक्सेसफुल कर दिया है। और इस इसराइल फिलिस्तीन कॉन्फ्लिक्ट के चलते ना सऊदी अरबिया के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान और ईरान के इब्राहिम रईसी ने फ़ोन पर कॉन्फ्लिक्ट के हालात को समझने के लिए एक दूसरे से बात किया है। यह China की ना जियोपॉलिटिकली बहुत ही बड़ी जीत है और यूएसए को यहाँ बहुत ही चिंता हो रही है। तो देखना होगा कि फ्यूचर में क्या होगा। अगर मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव दिखे तो इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much and God bless you all guys. Thank you.